Hi welcome to my channel. चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव करते हैं और क्वेश्चन नंबर फाइव आपका एग्जैक्टली क्वेश्चन नंबर फोर जैसा है। अब इसमें देखिए क्या करते हैं, तो इसका सॉल्यूशन फर्स्ट देखिए क्या करना होता है इसमें, two by three and four upon five के बीच में हमें निकालने हैं Rational numbers, कितने, फाइव। तो क्या करना होगा, पहले पहले हम एक काम करेंगे, इनका हम ले लेंगे एलसीएम। तो एलसीएम क्या होगा, थ्री और फाइव का फिफ्टीन होगा। थ्री से डिवाइड करेंगे फाइव में, फिफ्टीन में तो मिलेगा फाइव, फाइव टू टेन हो जाएगा। एंड यहाँ फाइव से डिवाइड करेंगे फिफ्टीन में तो मिलेगा फाइव थ्री थ्री फिफ्टीन, थ्री मिलेगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व, ठीक है। अब ये हमें एक्चुअली क्या मिल गया, ये मिल गया हमें टेन अपान फिफ्टीन और ये मिल गया एंड ये ले सकते हैं हम ट्वेल्व अपान फिफ्टीन। तो हमें इन दोनों के बीच में निकालना है, मतलब ये जो टेन बाई फिफ्टीन है वो एग्जैक्टली इक्वल है टू बाई थ्री के, एंड ट्वेल्व बाई फिफ्टीन जो है ये एग्जैक्टली इक्वल है फोर बाई फाइव के। ओके, तो अब यहाँ पर जब डिनोमिनेटर्स इक्वल हो जाएं तो बस आपको देखना है न्यूमरेटर में डिफरेंस कितना है, मीन्स टेन और ट्वेल्व में कितने ऐसे नंबर्स आएंगे, इंटीजर्स कितने आएंगे इंटीजर्स। तो टेन और ट्वेल्व में केवल एक ही इंटीजर है, वो है इलेवन, तो हमें एक ही मिल पाएगा Rational number इनके बीच में, इसलिए ये जो डिनोमिनेटर आपने लिया है ये डिनोमिनेटर सूटेबल नहीं है। तो हम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर को इंक्रीज करेंगे और वो इंक्रीज करेंगे मल्टीप्लाई करके। ओके, तो क्या करिए, बस टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में। तो टेन में मल्टीप्लाई करिए टू से, अपान फिफ्टीन में मल्टीप्लाई करिए टू से, एंड क्योंकि देखिए अब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में कर रहे हैं तो कोई भी इसमें अंतर नहीं आएगा, बस हम इसमें मल्टीपल्स बढ़ा रहे हैं। ओके, तो ट्वेल्व में टू से मल्टीप्लाई करेंगे, अपान फिफ्टीन में करेंगे मल्टीप्लाई टू से। ओके, ताकि डिनोमिनेटर सेम रहे। तो अब क्या मिल जाएगा हमें, अब यहाँ मिल जाएगा ट्वेंटी मिल जाएगा यहाँ पे, और ये मिल जाएगा फाइव टू जा थर्टी। ओके, एंड यहाँ क्या मिल जाएगा, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, और ये मिल जाएगा फिफ्टीन टू जा थर्टी। अब देखिए, अब हमारा डिनोमिनेटर तो सेम यहाँ भी है, थर्टी यहाँ है, थर्टी यहाँ है, लेकिन न्यूमरेटर में जो डिफरेंस है वो केवल तीन नंबर्स का आ रहा है, और वो क्या आ रहा है, तीन नंबर्स हैं ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू और ट्वेंटी थ्री, मतलब केवल तीन ही Rational number आप निकाल सकते हैं यदि ऐसे लिखेंगे तो। तो अब क्या करना होगा, अब हमें निकालना है फाइव एक्चुअली, तो हम क्या करेंगे, थर्टी को और बढ़ाएंगे, मतलब थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं तब आ जाएगा बिल्कुल। तो थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आ जाएगा। तो हम ये टू वाले को मिटा ही देते हैं, फिर थ्री से डायरेक्ट करते हैं। ओके, तो ऐसे आप चेक करेंगे कि मतलब कितने में मल्टीप्लाई करने पे कितना आप डिनोमिनेटर ले रहे हैं, तो न्यूमरेटर में डिफरेंस इतना आ जाए कि फाइव Rational number निकल जाए, बस यही सोचना है आपको। तो मैं पहले इसको मिटा लेता हूँ क्योंकि इससे आ नहीं रहा, तो हम करेंगे थ्री से मल्टीप्लाई यहाँ पे।
ठीक है, चलिए तो टेन में थ्री से करेंगे, अपान फिफ्टीन में करेंगे थ्री से, एंड इसमें भी करेंगे ट्वेल्व में करेंगे थ्री से और फिफ्टीन में करेंगे थ्री से। तो अब यहाँ पर देखिए क्या मिल जाएगा, टेन थ्री जा थर्टी हो जाएगा, थर्टी अपान फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव, एंड यहाँ मिलेगा, अ, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, और यहाँ मिल जाएगा फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव। अब यहाँ ध्यान दीजिए, अब जो है थर्टी और थर्टी सिक्स में जो डिफरेंस आएगा वो फाइव नंबर्स आ जाएंगे। तो अब हम यहाँ से लिख सकते हैं डायरेक्टली इसका आंसर। अभी आंसर नहीं लिखेंगे, अभी हम इसको ऐसे लिखेंगे। देखिए थर्टी अपान फोर्टी फाइव और इसको लिख दीजिए थोड़ा सा दूर, और वो thirty six upon forty five मैं यहाँ लिख देता हूँ। अब देखिए करना क्या है कि इसके दोनों के डिनोमिनेटर्स जो हैं फोर्टी फाइव हैं। जब डिनोमिनेटर्स फोर्टी फाइव है मतलब इक्वल हैं, तो आप न्यूमरेटर्स में डिफरेंस जो होगा वो सारे इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख सकते हैं। मीन्स थर्टी के जो आगे वाला Rational Number होगा वो होगा थर्टी वन अपान फोर्टी फाइव, इसमें कोई डाउट नहीं है। उसके आगे वाला जो होगा वो होगा thirty two upon forty five, इसमें कोई डाउट नहीं। उसके आगे वाला लिख देते हैं thirty three upon forty five, उसके आगे वाला होगा thirty four upon forty five, उसके आगे वाला होगा thirty five upon forty five. ठीक है, तो हमें निकालने थे फाइव Rational Numbers और वो हमारे ये हैं। तो लिख सकते हैं कि इसलिए five rational numbers, five required rational numbers आप लिख सकते थे, five rational required rational numbers between, between किसके किसके बीच में, two by three and four by five. Okay, तो two by three and four by five are, देखिए यहाँ पर आ जाएगा थर्टी वन अपान फोर्टी फाइव, ये मैं ऐसे लिख दिया क्योंकि कुछ कटेगा नहीं। यहाँ पर देखिए thirty two upon, अ, फोर्टी फाइव, ये भी कुछ कटेगा नहीं इसमें, थर्टी टू अपान ये हो गया फोर्टी फाइव। यहाँ देखिए thirty three upon forty five में से कुछ कट सकता है तो थ्री से कटा दीजिए, थ्री वन जाओ थ्री इलेवन जा, और थ्री से यहाँ हटाइए थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, मीन्स इलेवन अपान फिफ्टीन मिल जाएगा। ग्रेट, आगे बढ़ते हैं, thirty four upon forty five कुछ कटेगा नहीं तो ये thirty four upon forty five ऐसे ही रहेगा, thirty four upon forty five, और जो पांचवा है thirty five upon forty five में भी कट जाएगा, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव और फाइव, अ, नाइन जा फोर्टी फाइव, सेवन अपान नाइन। तो these are the five required rational numbers which are between two by three and four by five. लेकिन ये जो आंसर है वो ऐसा नहीं है कि दिस इज यूनिक आंसर, मतलब एक ही यही आंसर नहीं हो सकता, आप बहुत सारे ऐसे Rational Number निकाल सकते हैं जो इनके बीच में हैं। ठीक है, बहुत सारे। तो यदि आप एग्जाम में ये लिखते हैं तो बिल्कुल करेक्ट है हंड्रेड परसेंट।
यदि कुछ और भी कोई Rational Number दूसरा लिखता है तो वो भी करेक्ट होगा। मतलब ये फिक्स आंसर नहीं है, मतलब कि ये आंसर है एक, लेकिन यूनिक आंसर नहीं है। This is not the only answer, there may be many answers. Okay, तो ये आप ध्यान रखे रहिए। चलिए करते हैं सेकेंड वाला। सेकेंड पूछ रहा है क्या, माइनस थ्री बाई टू और फाइव बाई थ्री के बीच में, minus three by two, minus three by two and five by three, okay, and five by three, okay सही है। तो अब यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे और डिनोमिनेटर सेम करेंगे। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं थ्री और टू का जो एलसीएम होगा वो सिक्स होगा, और टू थ्री जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, माइनस नाइन हो गया। एंड, uh, यहाँ पे थ्री से डिवाइड करें, थ्री सिक्स और टू फाइव जा टेन। अब माइनस नाइन और टेन में कितने Rational Number मिलेंगे, तो बिल्कुल मिल जाएंगे हमें, सारे मिल जाएंगे इसी से। तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ, पहले लिख दीजिए यहाँ पे माइनस नाइन अपॉन सिक्स और यहाँ लिख दीजिए एंड एंड और टेन अपॉन सिक्स। तो आपने डिनोमिनेटर को सेम कर लिया है, पहले पहले यही हमने किया, सिक्स सिक्स कर लिया। अब जो है न्यूमरेटर में देखिए कि कितने उनके बीच में इंटीजर्स हैं, तो उनके बीच में जो इंटीजर्स जितने भी होंगे उन सबको लिख दीजिए। Means minus nine upon six के बीच में, और हम इसके आगे लिख देते हैं यहाँ पे कहीं पर टेन अपॉन सिक्स, इनके बीच में हम सारे Rational Numbers को लिख देते हैं। तो पहला इसके देखिए माइनस नाइन बाई सिक्स के आगे वाला, जस्ट आगे वाला जो नंबर होगा वो होगा minus ten upon, sorry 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 minus eight upon, okay, minus eight upon six होगा। उसके आगे होगा minus seven upon six, minus seven से नीचे जाइए और माइनस सेवन अपान सिक्स के नीचे हो जाएगा minus six upon six, okay, minus five upon six, उसके आगे होगा minus four upon six, minus three upon six. ऐसे करते करते आप कहाँ तक जाएंगे, आप जाएंगे जीरो अपान सिक्स के पास, फिर आएंगे, फिर जाएंगे कितने डॉट डॉट डॉट, अब जाएंगे nine upon six, nine upon six. तो ये एक्चुअली आपका इनके बीच में बहुत सारे Rational Number हमने निकाल लिया, ओके, तो ये बहुत हमारा पॉजिटिव है। तो एक्चुअली हम यहाँ से कोई भी इसमें से ले लेंगे, टे-, कोई भी ले लेंगे फाइव, तो हमारा आंसर हो जाएगा कि इसलिए five rational numbers between minus three by two and five by three are five लिखेंगे। तो यहाँ पर अब देखिए यहाँ से ये तो इसको इसको छोड़ देंगे, बस ये वाला और लास्ट वाला छोड़ देंगे, उसके बीच में लिखना है कोई भी फाइव, तो हम ले लेते हैं रेड कलर, सॉरी गुलाबी कलर है, माइनस एट अपान सिक्स, तो इसको कटा देते हैं हम थोड़ा सा, तो ये टू से कट जाएगा, माइनस माइनस फोर हो जाएगा, टू टू जा टू फोर जा एट और टू थ्री जा six, minus four upon three आ जाएगा। तो पहला आ जाएगा माइनस फोर अपान थ्री, पहला। दूसरा आ जाएगा माइनस सेवन अपन सिक्स, कटेगा नहीं तो ऐसे लिख दीजिए माइनस सेवन अपन सिक्स हो जाएगा। तीसरा हो जाएगा आंसर आपका, देखिए सिक्स अपन सिक्स कट जाएगा यहाँ पे तो माइनस वन आ जाएगा, minus one is also in between them. अब यहाँ पे माइनस फाइव अपन सिक्स हो जाएगा, ये कटेगा नहीं तो बिल्कुल ऐसे लिख दीजिए minus, sorry minus five upon six, minus five upon six. और एक और ले लीजिए, कोई भी एक ले लीजिए, मतलब कोई भी ले सकते हैं आप। तो मैं ले लेता हूँ माइनस थ्री अपन सिक्स और माइनस थ्री अपन सिक्स कटा देता हूँ मैं, थ्री वन जा थ्री और थ्री टू जा six, minus one upon two. देखिए अब ये हो जाएंगे पाँच, हमें बस पाँच ही पूछ रहा था। These, these are the, these are the rational numbers which are between minus three by two and five by three. और ये ही एक केवल आंसर नहीं है, this is not a unique answer. You can find as many numbers, you can group any of the five of these numbers जो मैंने निकाला है यहाँ से यहाँ तक, जो भी यहाँ से यहाँ तक नंबर्स हैं इन सब के बीच में से any of the five you can take and you can give the answer like that. Okay, so चलते हैं थर्ड पे, थर्ड वन, ओके वन टू थ्री। तीसरा जो बोल रहा है वो क्या है, थर्ड है के क्वेश्चन आते हैं किधर गया, one by four and one by two के बीच में। Okay, one by four and one by two, तो लिख लेते हैं one by four and one by two. तो इसमें भी क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे और हम ले लेते हैं फोर, एलसीएम हो जाएगा, फोर से डिवाइड करेंगे वन ही आएगा, वन एंड टू से डिवाइड करेंगे टू आएगा, टू टू जो फोर टू हो जाएगा। और यहाँ पर ओके इक्वल टू, अब देखिए यहाँ पर ये हो जाएगा वन अपान फोर ही रहेगा और ये हो जाएगा टू अपान फोर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हमने डिनोमिनेटर तो सेम कर लिया है, अब देखिए न्यूमरेटर में कितना डिफरेंस है, मतलब कि न्यूमरेटर में इंटीजर्स कितने आएंगे उसके बीच में, तो वन और टू के बीच में जो इंटीजर्स आएंगे वो कोई नहीं आएगा, तो हमें rational number निकालना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा यहाँ पे। तो हम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर्स को बढ़ाएंगे, तो डिनोमिनेटर्स में मल्टीप्लाई करते जाइए। तो हम पहले चेक करते हैं कि क्या मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा। तो let us multiply one by four यहाँ लिख लेते हैं, टू बाई फोर यहाँ मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो मल्टीप्लाई करते हैं, देखते हैं क्या आता है। तो यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं फाइव से, चलिए फाइव से करते हैं। तो फाइव से करेंगे नीचे भी और नीचे भी करेंगे, यहाँ मल्टीप्लाई कर लेते हैं फाइव अपन फाइव से। तो क्या मिलेगा यहाँ पे, यहाँ मिलेगा फाइव अपान फोर फाइव जा ट्वेंटी मिलेगा, और यहाँ मिलेगा फाइव टू जा टेन अपान फाइव जा ट्वेंटी। तो फाइव और टेन के बीच में कितने मिलेंगे, एक्चुअली आपको फाइव मिलेंगे, देखिए मिलेगा सिक्स सेवन एट नाइन और टेन, ये आपको फोर ही मिल पा रहे हैं। तो क्या करना है, और बढ़ाना पड़ेगा, तो हम फाइव बार नहीं सिक्स बार मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा हमारा। ओके, तो ऐसे ही आप एक बार चेक कर लेंगे। तो हम सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में और आपका आंसर आ जाएगा। ओके, तो सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो six into one six upon six into four, okay पहले लिख ही लेते हैं, वन अपान ये हो जाएगा और ये हो जाएगा फोर इंटू सिक्स एंड यहाँ भी सिक्स करेंगे two into six upon four into six, तो यहाँ पे हो जाएगा सिक्स अपान सिक्स फोर जा कितना हो जाएगा ट्वेंटी, एंड यहाँ हो जाएगा सिक्स टू जा ट्वेल्व अपान फोर सिक्स जा, सॉरी सॉरी फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर। ओके, सो नाउ अब इसके बीच में हम सारे Rational Numbers को लिख देंगे। तो सिक्स अपान ट्वेंटी फोर है। अब हम, अ, इसके आगे वाले लिखते हैं, तो सिक्स अपान ट्वेंटी फोर के आगे वाला जस्ट क्या होगा, अ, seven upon twenty four, eight upon twenty four, nine upon twenty four, okay, uh, ten upon twenty four, eleven upon twenty four, और उसके आगे जो ये वाला जो एक्चुअल है, जो हमारा नंबर है वो तो है ही। तो हम अब निकाल चुके हैं इसके, मतलब six by twenty four, six by twenty four क्या है, वन बाई फोर है, और ट्वेल्व बाई ट्वेंटी फोर क्या है, वन बाई टू है। इनके बीच में हमने फाइव Rational Numbers निकाल लिए हैं, जो कि है seven by twenty four, eight by twenty four, nine by twenty four, ten by twenty four and eleven twenty four. तो अब हम क्या करेंगे, आंसर लिखेंगे। इसलिए five rational numbers, five rational numbers between, between, between one by four and one by two, one by four and one by two. One by four कौन सा है, यही है one by two, one by four है, और ये है आपका one by two. One by four and one by two are, are पहला हो जाएगा सेवन अपान ट्वेंटी फोर, कुछ कटेगा नहीं, लिख देंगे ऐसे ही, और एट अपान ट्वेंटी फोर कट जाएगा, एट वन जा एट और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, तो वन बाई थ्री मिलेगा। कामा यहाँ पे कटेगा कुछ, आ, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री अपान एट। फिर यहाँ पे कटा दीजिए, टू फाइव जा टेन और टू वन जा टू ट्वेल्व जा, ओके, तो फाइव अपान ट्वेल्व मिल जाएगा। और यहाँ पे इलेवन अपान ट्वेंटी फोर को ऐसे लिख देंगे, इलेवन अपान ट्वेंटी फोर। तो these are the five rational numbers which are in between one by four and one by two. लेकिन ये these are not the only unique answer, this is not, these are not the only rational numbers between one by four and one by two. You can find as many rational numbers as any group, you can group any five of them. Okay, there are infinite number of rational numbers between one by four and one by two. ठीक है, तो ये thank you so much for watching. यदि आपको अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों को बताइए, शेयर करिए और पढ़ते रहिए, थोड़ा सा मेहनत करिए। Practice is must for mathematics. Okay, thank you so much again.